Hello guys, good morning and welcome to my channel online study era. Guys, सब सभी का मैं अपने स्टडी चैनल पर तहे दिल स्वागत करता हूँ। जैसा कि अभी तक हम लोगों ने इस साल जो भी हमारे बोर्ड एग्ज़ाम्स होने वाले हैं उसके लिए मैं आपको प्रिपरेशन करवा रहा हूँ। आप सभी बिहार बोर्ड स्टूडेंट्स के लिए आज जो हमारा वीडियो है वो POETRY section का लेसन नंबर फर्स्ट है, जिसका नाम हम लोग ले तो नाम है sweetest love I do not go. अगर इनके ऑथर के हम नाम लेते हैं तो इनके ऑथर का नाम बनता है जॉन डॉन। जॉन डॉन जिनका जन्म 1572 में होता है और इनकी डेथ 1631 में होता है। आज के इस वीडियो में हम महत्वपूर्ण वैसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस करेंगे जो आपके एग्जाम्स, अपकमिंग एग्जाम्स में बिल्कुल पूछे जाएंगे। यदि दोस्तों आपने इससे पहले मेरा वीडियो नहीं देखा है, मैंने Prose section के सारे वीडियो कवर करवा दिए और मैं आपको गारंटी देता हूँ आपको एक भी क्वेश्चन इस वीडियो सीरीज़ के अलावा कहीं से नहीं पूछे जाएंगे। तो दोस्तों प्लीज़ आप जाके उसे एक बार ज़रूर देखें। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा क्लास। हम डेली की तरह हम लोग क्लास स्टार्ट करने से पहले एक मोटिवेशनल कोट की तरफ बढ़ते हैं। आज का हमारा मोटिवेशनल कोट है, क्या देख लेते हैं। बहुत ही अच्छी सी लाइनें लिखी गई है कि बिना प्रयास के कभी सफलता नहीं मिलती और सच्चा प्रयास कभी असफल नहीं होता। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर हम कोशिश ही ना करें, अगर हम ये मान के चले अरे भगवान जब देंगे तब हो ही जाएगा, अरे भगवान का आशीर्वाद मेरे ऊपर रहे, रहेगा ही, हम नहीं भी पढ़ेंगे तो पास हो जाएंगे, तो ऐसा कुछ नहीं होता। हमें तो प्रयास करनी चाहिए, हमें तो कोशिश करनी चाहिए, ट्राई एटलीस्ट हमें करनी ही चाहिए। यदि हम ट्राई ही नहीं करेंगे, कोशिश ही नहीं करेंगे तो हमें सफलता कब मिलेगी? तब तो हम इससे सक्सेस काफ़ी दूर दूर तक भागेगी, जैसे लगेगी वो मैं और उस दोनों एक आपस में दुश्मन है। और यहाँ पे अगली लाइन कहती है और सच्चा प्रयास, अगर हम कभी भी एफर्ट लगाते हैं और वो हम ट्रू एफर्ट लगाते हैं, एक अच्छी कोशिश करते हैं, दिल से कोशिश करते हैं, तो वो कभी असफल नहीं होता, वो कभी अनसक्सेसफुल नहीं रहता, वो हमें पॉजिटिव रिजल्ट दे के ही जाता है। तो इसी माइंड थिंकिंग से आप सभी लोग अपने प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखें, कोई भी तरह की नेगेटिव बात अपने दिमाग के अंदर ना आने दे और अपनी प्रिपरेशन को हमेशा की तरह कंटिन्यू करते चलें। चलिए करते हैं हम लोग स्टार्ट फर्स्ट क्वेश्चन से। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन बनता है आज का, who is known as metaphysical poet. Metaphysical का मतलब क्या होता है सर? मेटाफिजिकल का मतलब होता है आध्यात्मिक, आध्यात्मिक जिसका मतलब होता है जो भगवान के बारे में, जो धर्म के बारे में ऐसी बातें बताते हैं, उन्हीं को हम लोग कहते हैं आध्यात्मिक। तो कौन आध्यात्मिक कवि के नाम से जाने जाते हैं? तो यहाँ पे देखेंगे ऑप्शन नंबर फर्स्ट है John Keats, John Donne, Walt Whitman, W H Auden. इसका सही आंसर हमारा बनेगा जॉन डॉन। इससे पहले मैंने आपको हर एक अभी तक के Prose section का मैंने जो ऑथर और उनके द्वारा जो लिखी गई किताबें में जो आपकी जो भी लेसन है मैंने याद करवा दिया है। चलिए अब हम लोग यहाँ से आज की इस वीडियो में मैं आपको जितनी भी आपके POETRY section के भी जो भी आपके चैप्टर बनते हैं, मैं सारे का लेखक जो भी पोइट हैं, कवि हैं, मैं सभी को आपको याद करवा दूंगा। और आप मेरे वीडियो सीरीज़ को देखें, आपको कहीं एक वर्ड लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप सारे और सारे क्वेश्चंस याद हो जाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे फर्स्ट क्वेश्चन से जॉन कीट्स। सर जॉन कीट्स जो ऑथर बनते हैं उसका लेसन का नाम है टू ऑटम। टू ऑटम के ऑथर बनते हैं John Keats. John Donne author बनते हैं sir sweetest love I do not go, Walt Whitman. Sir Walt Whitman जो है आपके लेखक बनते हैं सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ, जो आपका POETRY का लेसन नंबर सेकेंड बनता है। और डब्ल्यू एच ऑडेन, ये डब्ल्यू एच ऑडेन जो है आपके लेसन नंबर थ्री POETRY के now the leaves are falling fast के ऑथर बनते हैं। फिर से रिवीजन एक बार कर ले, जॉन कीट्स ऑथर बनते हैं आपके, अ, और टू ऑटम के, John Donne sweetest love I do not go, Walt Whitman song of myself, W H Auden now the leaves are falling fast. Next question number two, who wants to gladly accept this. इस चैप्टर में जो है लेखक जो है जॉन डन, क्या होता है वो अपनी महबूबा से बिछुड़ के कहीं जा रहे हैं और उस समय जब वो बिछुड़ के जा रहे हैं तो वह कहते हैं कि अगर मुझे जो है अगर मृत्यु भी मिल जाएगी तो मैं उसे खुशी-खुशी स्वीकार कर लूँगा। तो आपको इस लाइन को याद रखना, अभी तो आप पार्टिकुलर लेसन पढ़ रहे हैं तो आप इसका आंसर टिक कर पाएंगे, लेकिन आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि यदि आपसे क्वेश्चन ऐसा आता है आपके पूरे मिक्स्ड क्वेश्चन कि कौन ग्लैडली, ग्लैडली का मतलब होता है सर खुशी खुशी, कौन खुशी खुशी मृत्यु को स्वीकार करना चाहता है, तो इसका भी हमारा राइट आंसर बनेगा sweetest love I don't go के और poet John Donne. Rupert Brooke, Rupert Brooke जो है ऑथर बनते हैं आपके the soldier के, the soldier के ऑथर का नाम बनता है sir Rupert Brooke. D H Lawrence बनते हैं आपके ऑथर स्नेक के। वॉल्टर डिला मेरे बनते हैं आपके ऑथर एन एपिटेफ के। ये सारे लेसन में आपको हर एक लेसन में आपको जितनी भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनेंगे मैं सभी क्वेश्चंस करवा दूंगा। Next question number three, John Donne is going to dash leaving his wife behind. John Donne जा, जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, किसको छोड़ के, छोड़ते हुए, लिविंग का तो छोड़ना, इस his wife behind, अपनी पत्नी को छोड़ के हुए, छोड़ के कहाँ जा रहे हैं, क्या वो इंग्लैंड जा रहे हैं, स्विट्जरलैंड जा रहे हैं, जर्मनी जा रहे हैं, रसिया जा रहे हैं। इसका राइट आंसर बनेगा जॉन डन जो है अपनी वाइफ को छोड़ के, अपनी बिलॉब्ड को छोड़ के, प्रेमिका को छोड़ के जर्मनी जा रहे हैं। Next question number four, sweetest love I don't go is written by. इसके ऑथर का नाम क्या बनता है सर? इसके ऑथर का नाम हमारा बनता है जॉन डन। जॉन डन के द्वारा लिखी गई है sweetest love I don't go. Sir T S Eliot के द्वारा जो लिखी गई लेसन है वो बनती है आपकी Macavity the mystery cat. Macavity the mystery cat के और जो पोइट बनते हैं वो बनते हैं टी एस एलियट। कमला दास जो बनती है वो आपके last lesson my grandmother house के पोइट बनती है। के कई एन दरुवल्ला जो हैं आपके पोइट बनते हैं फायर हिम के, के कई एन दरुवल्ला फायर हिम के पोइट बनते हैं। बस आप नाम बस सुनते चलिए जाइए, आपको सारे जितने भी टेन लेसन जब तक होगा मैं आपको ऐसे ही ऑप्शन ला ला करके सभी क्वेश्चन को याद करवा दूंगा। Question number five, total number of stanzas in this poem. इस कविता में sweetest love I don't go, आपको एग्जाम ऐसे क्वेश्चन आएगा, number of stanzas in sweetest love I don't go. Sweetest love I don't go में कितने स्टेंजा बताए गए हैं, कितने पैराग्राफ दिए गए हैं। तो sweetest love I don't go में आपको टोटल पाँच स्टेंजा इसमें इस कविता में आए हैं। Next question number six, John Donne had seen the, पांच जो भी यहाँ पे पांच पैराग्राफ है उसमें हर एक में आठ लाइनें बनती है आपकी। एक मिनट, हाँ हाँ जी, इसी क्वेश्चन पे हम लोग कि इसमें जितनी पांच लाइन है सभी में आठ लाइंस है इसका पोयम में, और स्टेंजा पैराग्राफ जिसे हम कहते हैं वो आपकी पांच बनते हैं। John Donne had seen the sun setting dash night. John Donne ने देखा है, क्या देखा है? देखा है सूर्य को अस्त होते हुए कौन सी रात में? आज की रात, कल की रात, यस्टरडे प्रीवियस, दोनों का मतलब कल की रात और टुमारो आने वाली कल की रात। तो देखा है, यहाँ पे हैड लग गया, it means क्या पास्ट टेंस को इंडिकेट करा, तो टुमारो तो कहीं से नहीं होने का सर, प्रीवियस ये यस्टरडे यही दोनों में से होएगा, क्योंकि टुडे तो आज की बात हो रही है, ये भी नहीं होगा। तो इस चैप्टर के अकॉर्डिंग जो इसमें जो वर्ड यूज़ किया गया वही वर्ड यूज़ किया गया सर यस्टरडे नाइट। यस्टरडे नाइट ही हम यहाँ पे लिखेंगे। प्रीवियस का भी मतलब एक ही होता है, बट हम प्रीवियस वर्ड नहीं यूज़ करेंगे, जो हमारे इस लेसन के अकॉर्डिंग सही वर्ड बनेगा उसी का हम यूज़ करेंगे। Next question number seven, John Donne was born in. John Donne का जन्म कहाँ पे होता है? सर जॉन डन का जन्म जो होता है वह लंदन, एक मिनट सर, हम्म, जॉन डन का जन्म जो होता है वह लंदन में होता है 1572 में, और इनकी जो मृत्यु होती है वो होती है आपकी 1631 में। इस क्वेश्चन को ध्यान रखेंगे। Next question number eight, John Donne was forced to leave dash university without degree because of his religion. John Donne को मजबूर कर दिया गया क्या करने के लिए? छोड़ने के लिए। कौन सी यूनिवर्सिटी, वो भी बिना डिग्री के ही। और कारण क्या था? तो कारण था उनका धर्म, उनको धर्म की वजह से कि तुम इस धर्म को, तुम वह जो थे धर्म से वह एक राम क्या बोलते हैं रोमन कैथोलिक फैमिली से बिलोंग करते थे, जिस वजह से जो बोला गया कि तुम इस धर्म से बिलोंग करो और हमारे यूनिवर्सिटी में इस धर्म के लोगों को नहीं पढ़ाया जाएगा, तो इनको जो छोड़ना पड़ा यूनिवर्सिटी, उसका नाम जो हमारा बनता है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से जो है इन्हें निकाल दिया गया था, इन्हें छोड़ना पड़ गया, वो भी बिना कोई रीज़न का। रीज़न क्या था? तो केवल इनका धर्म था जिस वजह से छोड़ना पड़ गया। Question number 9, John Donne was briefly sent to prison because of. John Donne को जो है जेल भी भेजा गया है। जेल कब भेजा गया है तो मैं आपको इसका बता देता हूँ। इनको जेल भेजा गया था 1615 में, और जब इनकी एज बनती है 42 ईयर्स की एज बनती है, 42 ईयर्स की एज में इन्हें जेल जाना पड़ता है। तो क्यों जेल जाना पड़ता है? क्योंकि ये पोयम लिख रहे थे, क्या ये डकैती कर लिए, क्या ये ड्रग्स ले रहे थे या कुछ और कर लिए थे? तो जॉन डन को जो है जेल भेजा गया इसी वजह से, क्योंकि ये क्या किए थे, secretly marrying with patron's niece. इन्होंने चुपचाप क्या किया, जो इनको काम दिए थे, इन्होंने लॉ पढ़ रखा था, तो जहाँ भी ये काम कर रहे थे, वर्क कर रहे थे, उन्हीं की भतीजी से जो है इन्होंने शादी कर लिया, वो भी चुपचाप से, जिस वजह से इन्हों, इनको इनके जो भी पेरेंट्स बनते हैं इन्हें जेल भेज दिए। John Donne is well known for, इस ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला, आप इसे जरूर ध्यान रखिए। जॉन डन को जाना जाता था किस चीज़ के लिए? तो जॉन डन को क्या सैरमन्स के लिए जाना जाता था? सैरमन्स जिसको हम लोग कहते हैं जो धार्मिक उपदेश देते हैं, जो आपको शुरू में ही मैंने बताया था, जॉन डन एक मेटाफिजिकल पोएट थे, मतलब जो भगवान संबंधित, जो धर्म संबंधित बातें बताते हैं, और उसको हम लोग बोलते हैं इंग्लिश के लैंग्वेज में सैरमन्स। सैटायर्स और एलर्जीज जिसको हम लोग बोलते हैं, जो दुख में जो लोग गीतें गाते हैं, शोक गीत हम जिसे हम बोल सकते हैं। और सॉन्ग्स एंड सॉनेट्स, सॉन्ग्स मतलब गीत हो रहा है और सॉनेट्स का मतलब होता है वैसी पोयम जो 14 लाइंस की होती है, उसे सॉनेट्स कहते हैं। तो इसका जो हमारा सही आंसर बनेगा वो बनेगा आपका all of these. John Donne जो है सारमन्स भी मतलब वो धार्म-, धार्मिक कविता भी लिखते थे, सैटरीज एंड एलर्जीज शोक गीत भी लिखा करते थे, सॉन्ग्स एंड सॉनेट्स 14 लाइन की कविता भी लिखा करते थे, ठीक है। और आपको एक और चीज़ बात बता दूं मैं, सबसे जॉन डन जो है मेटाफिजिकल पोएट के सबसे पहले कवि बनते, मतलब इससे पहले आध्यात्मिक गुरु और कोई कवि नहीं बने थे। Question number 10, John Donne is well known for, sorry ये तो हो गया था ना। 11, according to the poet man's power is, कवि के अनुसार मनुष्य की शक्ति है क्या है? यहाँ पे मैन का मतलब आप पुरुष ना ले, मैन का मतलब यहाँ पे है मनुष्य की शक्ति क्या है, बहुत मजबूत है। एक फीबल, फीबल का मतलब होता है कमजोर, टिमिड मतलब डरपोक, वीक मतलब कमजोर। सर यहाँ पे हमारा सही आंसर बनेगा जो इस लेसन के अकॉर्डिंग इस पोयम में जो वर्ड यूज़ किया गया है वह बनेगा हमारा फीवर। या तो फीबल के जगह पे हम यूज़ कर सकते हैं, यहीं पे वेरी वीक भी अगर लिखी रहेगी तो हम उसे टिक कर सकते हैं। तो इस जॉन डन के अनुसार जॉन डन कहते हैं कि मनुष्य की शक्ति जो है काफ़ी कमज़ोर है, क्योंकि वह जब भी उसके साथ कोई भी छोटी सी अगर विपदा आ जाती है वह तुरंत डर जाते हैं, परेशान हो जाते हैं। इस बात को लेकर उन्होंने ऐसी बात कही है कि मनुष्य की शक्ति काफ़ी कमज़ोर है।
The poet in sweetest love I do not go is dash is beloved. जो पोएट जो हैं sweetest love I do not go की it means John Donne जो हैं वो क्या इज डैश इज बिलव्ड, वो अपने बिलव्ड से क्या कहते हैं, क्या कर रहे हैं, हैप्पी फॉर his beloved, वो अपने बिलव्ड से काफ़ी खुश हैं, टायर्ड ऑफ his beloved, अपने बिलव्ड से थक चुके हैं इसीलिए वो दूर जा रही है, एंग्री विथ, क्या उससे गुस्सा हो चुके हैं, या सैड फॉर, क्या वो अब जब दूर जो जा रहे हैं इसीलिए उदास है। तो बिल्कुल इसका सही आंसर बनेगा जो इस कवि हैं इस लेसन के जॉन डन, वो अपनी प्रेमिका से, अपनी महबूबा से काफ़ी ज़्यादा उदास है कि मैं उसे पीछे छोड़ के मैं जा रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन। दोस्तों यदि आपको मेरा ये सीरीज अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ इस जो वीडियो है इसे लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि आपके एक लाइक करने से मुझे कुछ नहीं मिल रहा, बस मुझे एक थोड़ी सी मोटिवेशन मिलेगी कि मैं किसी के हित के लिए मैं अच्छा काम कर रहा हूँ। और इसे आप सब्सक्राइब करें यदि आपने सब्सक्राइब ना किया हो, फ्रेंड के साथ शेयर भी बिल्कुल करें। Question number thirteen, John Donne thinks that dash is certain. John Donne सोचते हैं, उनका मानना है कि कौन ऐसी चीज़ है जो निश्चित है, क्या लाइफ निश्चित है, शादी निश्चित है, मृत्यु निश्चित है या जन्म निश्चित है। इस जॉन डन के अनुसार, इस लेसन के अनुसार जो मनुष्य की जो है मृत्यु निश्चित है। कवि कहते हैं जब वह जा रहे होते अपनी महबूबा को छोड़ के, तो वह कहते हैं कि तुम मत रो, तुम मत घबराओ, इस पृथ्वी पे जितने भी मनुष्य हैं सभी की मृत्यु निश्चित है। आज म-, कल, आज मेरी तो कल उसकी, ऐसे करके मृत्यु होनी ही होनी है। John Donne feels that a dash is very hopeless. John Donne को महसूस होता है कि कौन है जो काफ़ी ज़्यादा आशाविहीन है, मतलब उसके साथ अगर एक बार भी अगर आपदा हो जाती है, किसी प्रकार की विपदा घट जाती है, तो वो सारा आशा खो देता है। और इसी इस, ए, पोएम के अकॉर्डिंग इसका भी हमारा सही आंसर बनेगा मैन है, जो मनुष्य है जो काफ़ी ज़्यादा होपलेस है, थोड़ी सी भी अगर विपदा आ जाती है तो वह आशा खो देते हैं। Question number fifteen, John Donne is better than the. इस पोएम में जो है जॉन डन अपनी तुलना करते हैं, अपनी महबूबा को समझाते हैं, अपनी बिलव्ड को वह समझाते हैं कि अरे तुम चिंता मत करो, मैं जो हूँ अच्छा हूँ, मैं किससे अच्छा हूँ। तो इस चैप्टर में जो बात की गई इस पोएम में, वह कहते हैं मैं अच्छा हूँ उस सूरज से अच्छा हूँ, क्योंकि उस सूरज को देखो, वह सूरज शाम में ढलता है और उसके पास तो कोई मिलने के लिए नहीं आता है, फिर भी वह सुबह ज़रूर आ जाता है। लेकिन समझो मैं तो जा रहा हूँ और मेरे पास उद्देश्य है, मेरे पास आने का कारण है, रीज़न है, और वो रीज़न बनती हो तुम, इसीलिए मैं ज़रूर वापस आऊँगा, मैं उस सूर्य से भी बहुत अच्छा हूँ। Next question number sixteen, the redness of fire appears to dash the poet. I think ये जो है क्वेश्चन आपकी दूसरी लेसन के आगे है, वैसे मैं आपको इसका आंसर करवा देता हूँ। द रेडनेस ऑफ फायर, जो आग की जो ललाट है वह कवि को ऐसा प्रतीत होता है, कैसा प्रतीत होता है, तो कवि को वह जो है वह बहुत ही ज़्यादा वह दुष्टता, क्रुएल्टी, मतलब वह दुष्ट प्रकार की जैसी स्वभाव जैसा वह जो है प्रतीत होता है कवि को। ये question I think fire hymn का क्वेश्चन आ चुका है, सॉरी अगर देख लूँगा मैं, अगर ऐसा होता है तो आप ऐसे इससे ध्यान रखेंगे। को next question number 17, John Donne's blood decays when dash weeps. John Donne अपनी प्रेमिका को, अपनी महबूबा को समझाते हैं कि जब तुम रोगी, जब तुम क्राई करोगी, वीप करोगी, तो मेरी जो खूने हैं वो सड़ने लगेगी, डीके हो जाएगी, बर्बाद हो जाएगी, मुझे तुम्हें छोड़ के जाना वो मेरा सारा व्यर्थ हो जाएगा। जॉन डन किस, अ, किस, किस, sorry, John Donne's blood decays when dash weeps, तो कौन रोएगी, क्या उनकी माँ रोएगी तब ऐसा होगा, फादर, वाइफ या बिलव्ड। तो इसके चैप्टर के, इस लेसन के अकॉर्डिंग जो इसमें वाइफ तो नहीं लिखी गई, इस लेसन में जो है बिलव्ड वर्ड का यूज़ किया गया। तो John Donne's blood decays when beloved weeps, जब उनकी बिलव्ड जो है जब रोएगी, उनकी प्रेमिका जब रोएगी, तो उनकी जो है ये जो जाना जो है इनकी वाइफ को पीछे छोड़ के वो व्यर्थ हो जाएगा। The modern English of hath is, अब पहले ये जो है हैथ जो है ओल्ड इंग्लिश की एक वर्ड है, ओल्ड इंग्लिश में ये कुछ इसका मीनिंग जो होता था वही पूछा जा रहा है। अभी के इंग्लिश में इसका मीनिंग क्या होगा, तो अभी के इंग्लिश में हैथ का मीनिंग हो जाएगा आपका has. Question number 19, John Donne souls go away when his beloved. John Donne का जो आत्मा है, सॉल्स का मतलब होता है सर आत्मा, जॉन डन का जो आत्मा है वो क्या होगा, वो दूर चला जाएगा, उनके शरीर को छोड़ देगा कवि को, जब उनकी बिलव्ड क्या करेगी, रोएगी, चिल्लाएगी, कराहेगी या हंसेगी। तो इसका सही आंसर बनेगा जब वो अपनी प्रेमिका को कहते हैं यदि तुम यहाँ पे रोगी, यहाँ पे तुम वीप करोगी, तो मेरी शरीर से जो मेरी आत्मा है वो मुझे छोड़ के चली जाएगी। तो सरसाई का मतलब होता है कराहना, सिसकना, जो मतलब बहुत ही ज़्यादा दुख में रहना, दुख से भरी जो आवाज़ें निकलती है उसी को यहाँ पे वर्ड का यूज़ किया गया है। Question number 20, according to John Donne dash lovers never part away. इस लेसन के अनुसार, sweetest love I do not go के अनुसार, जॉन डन के अनुसार कौन से ऐसे प्रेमी हैं जिनको कभी भी अलग नहीं किया जा सकता, कितना भी हम उसे अलग कर दें लेकिन वह अलग नहीं हो सकते। वह शारीरिक रूप से भले अलग हो जाए लेकिन वह मानसिक रूप से हमेशा एक रहते हैं। इसका सही आंसर बनेगा ट्रू लवर, जो सच्ची प्रेमी है उन्हें कभी भी लोग अलग नहीं कर सकते। I hope ये आपको सारी क्वेश्चन समझ में आई होगी। दोस्तों यदि आपको मेरा चैनल अच्छा लगता है, यदि लग रहा है कि नहीं ये सर बेनिफिशियल, ये सारे कुछ इनका एफर्ट बेनिफिशियल है, तो प्लीज़ आप।